Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में मैं आपको यूपी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस बताऊंगा। ये क्वेश्चंस मई के और जून के महीने के हैं। जल्द ही हमारी और भी वीडियो आने वाली है। हमारी नई वीडियोज की अपडेट पाने के लिए Study zone को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। पहला क्वेश्चन है, 21 से 23 जनवरी 2019 के मध्य 15वां प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ आयोजित होगा? तो इसमें आंसर आएगा वाराणसी, उत्तर प्रदेश में। और इस कार्यक्रम का मुख्य विषय होगा, यानी इसकी थीम होगी नए भारत के निर्माण में प्रवासी भारतीयों की भूमिका। और इसका उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मॉरिशस के प्रधानमंत्री पी जगन्नाथ के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रिमंडल ने उत्तर प्रदेश के किस हवाई अड्डे पर नई टर्मिनल इमारत को मंजूरी दी है? तो इसमें आंसर आएगा लखनऊ हवाई अड्डे पर। और लखनऊ हवाई अड्डे की नई टर्मिनल इमारत में प्रति वर्ष 13.6 मिलियन यात्रियों की क्षमता होगी और इसका निर्माण 1232 करोड़ रुपए की लागत से किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुकालीन बीमारियों से निपटने के लिए यूपी सरकार ने किसके साथ साझेदारी की है? तो इसमें आंसर आएगा स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Uttar Pradesh institute of design ने किस वर्ग के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च की है? तो इसमें आंसर आएगा बुनकरों के बाजार उत्पादों के लिए। और इससे बिक्री और निर्यात में वृद्धि के साथ उनके आत्मविश्वास और मांग में वृद्धि होगी। और इस मोबाइल ऐप को यूपीआईडी ऐप कहा जाएगा, यानी Uttar Pradesh institute of design. यह बेहतर बाजार संबंध और नए डिजाइन प्रदान करेगी जो कला की बढ़ती मांग में मदद करेंगे और अधिसूचना ईमेल के माध्यम से भेजी जाएगी। और ऐप राज्य में आने वाले शिल्प मेले के लिए अलर्ट भेजेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन्यजीव शिकार को नियंत्रित करने के लिए भारत किस देश के साथ संयुक्त अभियान चलाएगा? तो इसमें आंसर आएगा नेपाल के साथ। और इसका उद्देश्य वन्यजीव शिकार और पशु के अंगों की तस्करी को नियंत्रित करना है। यह ऑपरेशन नेपाल के पक्ष में कंचनपुर जिले के सुंकला फटा राष्ट्रीय उद्यान और उत्तर प्रदेश के कुशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य में आयोजित किया जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national highway authority of India ने 31 मई से गाजियाबाद को हरियाणा के पलवल से जोड़ने वाले किस एक्सप्रेसवे को आम जनता के लिए खोल दिया है? तो इसमें आंसर आएगा ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे या कुंडली गाजियाबाद पलवल एक्सप्रेसवे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाराणसी में किन के घरों का प्रबंधन करने के लिए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने उत्तर प्रदेश सरकार के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसमें आंसर आएगा विधवाओं के लिए। और इसका उद्देश्य सुनारख बंगाल वाराणसी में विधवाओं के घर का प्रबंधन करना है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने विधवाओं के लिए आश्रय घरों का निर्माण किया है, जिसमें अधिकतम हजार लोगों की क्षमता है। विधवाओं को उनके व्यक्तिगत आधार कार्ड और चिकित्सा और सामान्य सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार विश्व के 20 सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में कितने भारतीय शहर शामिल है? तो इसमें आंसर आएगा 14 भारतीय शहर। और ये 14 भारतीय शहर हैं कानपुर, फरीदाबाद, गया, पटना, आगरा, मुजफ्फरपुर, श्रीनगर, गुड़गांव, जयपुर, जोधपुर, पटियाला, लखनऊ, दिल्ली और वाराणसी। और इसमें से यूपी के कानपुर, आगरा, वाराणसी, लखनऊ ये शहर शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर प्रदूषण के मामले में देश में पहले स्थान पर है? तो इसमें आंसर आएगा कानपुर शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मातृ मृत्यु दर में कितने प्रतिशत की कमी आई है? तो इसमें आंसर आएगा 22% की। और नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि भारत में किस राज्य में मातृ मृत्यु दर में सबसे ज्यादा प्रतिशत की कमी आई है? तो इसमें आंसर आएगा उत्तर प्रदेश राज्य में, और यह 30% है। मातृ मृत्यु दर दक्षिणी राज्यों में 93 से घटकर 77 और अन्य राज्यों में 115 से घटकर 93 रह गई है। भारत में नमूना पंजीकरण प्रणाली देश और मुख्य राज्यों के लिए मृत्यु दर के प्रत्येक आंकलन प्रदान करने का एकमात्र स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई कितनी है? तो इसमें आंसर आएगा 96 किलोमीटर। और यह परियोजना दिल्ली से मेरठ तक यात्रा का समय केवल 60 मिनट तक कम कर देगी। और यह परियोजना कुल चार चरणों में प्रस्तावित है। पहले चरण में निजामुद्दीन ब्रिज से दिल्ली यूपी सीमा 8.7 किलोमीटर, दिल्ली यूपी सीमा से दसना 19.2 किलोमीटर, दसना से हापुड़ 22.2 किलोमीटर और दसना से मेरठ 46 किलोमीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा सामूहिक नलकूप योजना हेतु कितनी धनराशि स्वीकृत की गई है? तो इसमें आंसर आएगा 715.60 लाख रुपए। और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया सामूहिक नलकूप योजना का उद्देश्य उन क्षेत्रों के लिए सिंचाई की व्यवस्था करना जब पानी की मात्रा बेहद कम है अथवा वहां के निवासी इसके लिए धन नहीं जुटा पा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह राज्य सरकार जिसने गंगा हरितमा यानी गंगा हरियाली योजना का शुभारंभ किया है, तो इसमें आंसर आएगा उत्तर प्रदेश सरकार ने। और यह सरकार गंगा नदी के तट पर स्थित राज्य के 27 जिलों में गंगा हरितमा योजना यानी गंगा हरियाली योजना का शुभारंभ करेगी। इस योजना का उद्देश्य गंगा नदी के जल ग्रहण क्षेत्र और भूमि क्षेत्र को नियंत्रित करने के लिए वृक्षारोपण को बढ़ावा देना। इस परियोजना के तहत नदी तट के किनारे से एक किलोमीटर के क्षेत्र में वृक्षारोपण किया जाएगा। इस योजना के लिए वन विभाग को नोडल एजेंसी के रूप में नामित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी कैबिनेट के फैसले के बाद यूपी के मदरसों में अब कौन सा पाठ्यक्रम लागू होगा? तो इसमें आंसर आएगा एनसीईआरटी। और अब मदरसे के बच्चे उर्दू के साथ साथ हिंदी, विज्ञान, अंग्रेजी, गणित आदि सब्जेक्टों की भी पढ़ाई कर सकेंगे।
Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन ज़रूर दबाएं ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। अब आप हमें Facebook लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा Facebook लिंक नीचे दिया हुआ है, आप इस पर जाकर हमें Facebook पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोज़ आप तक Facebook के द्वारा भी पहुंच सके।